जहिंद मेरे प्यारे साथियों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि SSE ने Stenographer की C और D post के लिए 1207 यहाँ पर विकेंसी जारी कर दिया गया है अगर दोस्तो इस वीडियो को अगर आप complete देखते हैं तो दोस्तो एस्टेनोग्राफर की ही यहाँ पर जो मैं आपको cut-up यहाँ पर दिखाने वाला हूँ पिछला जो यहाँ पर विकेंसी पर जारी किया गया था वित्प्रूफ के साथ category wise cut-up आपको देखने को मिलेगा साथ में department wise cut-up आपको देखने को मिलेगा cut-up आपको क्यों देखना चाहिए पिछले साल का देखिए अगर आप यहाँ पर जो है एक अच्छे level पर अगर आप तयारी करना चाहते हैं आपको पिछले साल की हर एक चीज की जनकारी होनी चीए साथ में इस paper के बारे में भी आपको इस भरती के बारे में भी पूरी complete knowledge वगरा जनकारी वगरा होनी चीए इसमें physical वगरा भी यहाँ पर होता है कि height वगरा कितनी measurement होती है और running वगरा भी होता है वो चीज भी मैं आपको बताऊंगा तो बहुत कुछ आपको यहाँ पर इस बरती जुड़ी आपको जनकारी मिलने वाली है साथ में last में सभी चीजों को analyze और research करने के बाद दोस्तों मैंने एक expected cut-off chart तियार किया है जो exam point of इसे कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा important यहाँ पर होने वाला है उसको भी आपको जरूर देखना चीए ठीक है तो चले friends बिना किसी तेरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं उससे पहले हमेशा कितरा अगर आपने रोजगार संकल्प चैनले को subscribe नहीं किया है तो आपको रोजगार संकल्प चैनले को subscribe करके जरूर रखना चाहिए साथ में notification bell भी on कर ले क्यूंकि आपको इस चैनला प बता है कि बहुत सारे हमारे जो साथी हैं जो चात्र हैं जो चात्राएं हैं उन्होंने यहाँ पर फॉर्म जो है अल्रेडी यहाँ पर भरना जो है वो अपना फॉर्म जो है भर लिया होंगे और बहुत सारे ऐसे साथी है जो आगे आने वाले दिनों में फॉर्म अप्लाई आपका मेरिट बनेगा और इसी के बेस पे आपका मेरिट बनेगा और सेकंड जो स्कील टेस्ट होगा वो सिर्फ क्वालिंफाइंग इन नेचर आपका रहने वाला है हर एक चीज आपको इस भरती जूड़ी आपको किलियर करने वाले ठीक है mode of selection की बात करें तो यहाँ पर उन्होंने बता रखा है अगर आप general category से belong करते हैं तो आपको 30% तो at least आपको लाना ही होगा OBC EWS का candidate है तो 25% और बाकी जो category रह जाती है उनके लिए हाँपर 20% जो CBT exam है उसमें हाँपर लाना होगा तो यह सारी चीज़े है दोस्तों इसके लावा दोस्तों हम बात करेंगे कि आपका जो CBT होगा वो कितने नंबर का होगा देखिए CBT होगा आपका जो पार्ट है तीन पार्ट में यहाँपर होने वाला जिसमें यहाँपर subject देख सकते हैं general intelligence and reasoning, general awareness और English language and comprehensive से question पूछे जाते हैं ठीक है जिसमें दोस्तों यहाँपर जो है number of question देख सकते हैं maximum marks देख सकते हैं तो total जो है 200 यहाँपर question आप से पूछे जाते हैं 200 marks के बराबर होता है दो घंटे का समय आपको दिया जाता है ठीक है objective type दोस्तो question यहाँ पर पूछे जाते हैं और यहाँ पर दोस्तो there will be negative marking equal to one third देखें one third इसमें negative marking भी रखी जाती है ठीक है तो इस चीज़ को भी आपको इस तोर पर ध्यान रखना है और इसी के base पे आपका merit वगरा जो है वो यहाँ पर बनता है ठीक है अगर आप यह CBT exam qualify कर लेते हैं उसके बाद दोस्तो आपका skill test के लिए आपको call कर जाता है skill test जो है दोस्तो आपका qualifying in nature आपका रहता है ठीक है और merit जो आपकी बनती है दोस्तो computer best के exam पे ही बनती है मतलब यह वाला जो है इसमें जितना भी आप score करेंगे उसके base पे आपका merit वगरा तयार किया जाएगा ठीक है meditation जो है आपका 10 minute का समय मिलेगा हिंदी और इंग्लिस के लिए जिसमें दोस्तो जो आपकी speed है यहाँ पर 100 watt per minute के हिसाब से आपकी speed होने चाहिए stenographer grade C के लिए और 80 watt per minute के हिसाब से जो आपकी speed होनी चाहिए यहाँ पर stenographer grade D के लिए ठीक है और यहाँ पर दोस्तो आपको जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें यहाँ पर जो है इन्होंने post यहाँ पर बता रखा और यहाँ पर language of skill test के बारे में बता रखा है duration यहाँ पर बता रखा है stenographer grade D के लिए इंग्लिस की जो यहाँ पर language skill test है वो आपको 50 minute का समय मिलेगा आगे दोस्तों stenographer यहाँ पर grade D के लिए यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी के लिए हाँ पर 55 minute stenographer grade C के लिए इंग्लिस के लिए हाँ पर 40 minute और stenographer grade C में हिंदी के लिए यहाँ पर 55 minute का यहाँ पर समय बगरा यहाँ पर मिलेगा अगर यहाँ पर दोस्तों यह चीज आपका clear हो गया, पहले तो आपका जो exam होगा, exam qualify कर लिए, उसके बाद skill test qualify कर लिए, उसके बाद दोस्तों बारी आती है यहाँ पर physical test के तो physical test से दोस्तों group B, non gadget और group C post के लिए होने वाला है, जिसमें one mile की race होगी, one mile मतलब 1.6 km की जो race हो ज़्यादा ले लेते हैं, सोलो समिटर की race को complete करने में तो आपको disqualify कर दिया जाएगा, तो यह आपको दोस्तों यहाँ पर complete करना है, qualifying in nature यह भी आपका रहने वाला है, इसके लावा दोस्तों यहाँ पर height, यहाँ पर measurement किया जाएगा, reason wise, यहाँ पर अलग-अलग height आपका होने माला है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, अगर आप western हिमाले के, यहाँ पर region के अंत्रगाद आते हैं, जिसमें यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर state को cover किया गया है, जिसमें जम्मो कस्मीर है से लेके, यहाँ पर उतराखंड तक यहाँ पर cover किया गया है, जिनमें height जो है यहाँ पर 158 cm, यहाँ पर इस यहाँ पर state या region से बिलॉंग करने वाले candidate की height है, 158 cm यहाँ पर measurement किया जाएगा, और वहीं दोस्तों यहाँ पर chest 75 तो at least होना चाहिए, 5 cm यहाँ पर फुलाना होता है, weight बगरा यहाँ पर बता रखा है, तो यह तमाम तरह का reason wise यहाँ पर आप देख सकते हैं, UPBR के लिए 157 cm यह height बगरा होनी चाहिए, और chest 75 से यहाँ पर 80 यहाँ पर मांगा गया है, weight यहाँ पर 50 kg के असपास होना चाहिए, तो यह तवाम तरह की जनकारी जोस्तों इस भरती जूड़ी आपके पास होनी चाहिए, अब चलते हैं जो ह इसका पिछला सल का cut-up अगरा हर एक चीज़ तो मैं आपको यहाँ पर categories wise और यहाँ पर department wise आपको बताने वाला हूँ, ताकि दोस्तों यहाँ पर आपके मन में यहाँ पर level set हो सके कि कौन से post के लिए, कौन से department के लिए कितना यहाँ पर cut-up जाता है, ताकि दोस्तों उस level की आपको तयारी यहाँ पर आपको करने चाहिए, ठीक है, सबसे उपर ही staff selection commission, stenographer grade C and D examination 2022, declaration of result of computer-based examination to call candidate for appearing in skill test, ठीक है, तो यहाँ पर जो candidate यहाँ पर CVT qualify कर लिए है, उनका यहाँ पर result आपको देखने को मिल रहा है, तो नीचे यहाँ पर यहाँ पर देख सकते है, ग्रूप C में इतने बचे हाँ पर shortlisted हुए थे, और ग्रूप D के लिए यहाँ पर इतने बचे shortlisted हुए थे, ठीक है, इसके लावा दोस्तों यहाँ पर cut-up की बात करें, तो यहाँ पर cut-up भी इसके side में यहाँ पर दिखने को मिल जाता है, SC का 114, कितने में से दोस्तों 200 wax में से, ठीक हुआ है, ठीक है, यह तो group C का हो गया, group D का भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, SC का 76, ST का 63, OBC का 96, इसी परकार से PWS का 90 और यहाँ पर journal का 108, इसी परकार से PWD का यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, यह तो यह आप cut-up वो देख रहे हैं, जो यहाँ पर CVT में बच्चे बैटे थे, ठीक है, उनका यहाँ पर cut-up आप देख पा रहें, ठीक है, अब जो है, final cut-up देख लीजेगा, इस cut-up से final cut-up में बहुत हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, final cut-up, declaration, final result, stenographer, grade C and A, examination 2022, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे जो है, सबसे पह cut-up अलग-अलग जाता है, ऐसा माँ समझ लेना है कि आपका एक जैसा ही cut-up जाता है, नहीं, हर एक department का अलग-अलग cut-up जाता है, और उन्होंने code यहाँ पर ध्यान रखिये, यहाँ पर C1 मतलब Central Administrative, यहाँ पर Tribunal, C2 मतलब Central Board of Indirect Taxes and Custom, C3 मतलब Department of Agricultural Corporation and Former Welfare, इसी प्रकार स यहाँ पर पूरे code यहाँ पर दिये गए, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो है, अगर हम बात करें C1 code की, तो C1 code में यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें SC का यहाँ पर 6 vacancy थी, 6 vacancy फिल कर यहाँ पर की जा चुकी है, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं, 142.68 यहाँ पर cut-up गया हुआ है इसके लावा OVC का देख सकते हैं 150 किसमें कितने में से 200 में से क्योंकि जो CBT का जो यहाँ पर जो पेपर होगा CBT उसी के बेस पे आपका merit बगरा बनेगा मैं आपको बता चुका हूँ ठीक है इसके लावा जर्नल का यहाँ पर cut-up की बात करें तो 152 गया है यह क्यों से पोश्ट के लिए यहाँ पर C1 पोश्ट के लिए यानि कि Central Administrative Tribunal के लिए C2 के लिए यानि कि Central Board of Indirect Taxes and Custom के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं C2 की यहाँ पर जो है यहाँ तक है और यहाँ पर देख सकते हैं 146, 137 यहाँ पर SC का और इसी प्रकार से दोस्तों OH करनी का रहा 116 और जर्नल का यहाँ पर देख सकते हैं 147 यहाँ पर cut-up गया हुआ है तो इसी प्रकार से यहाँ पर cut-up आप देख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों जो यहाँ पर जो department यहाँ पर देख सकते हैं इन department में cut-up हमेशा ही ज़्यादा जाता है ठीक है इस बात को भी ध्यान रखना है ठीक है अब बात करें नीचे यहाँ पर देख सकते हैं grade D grade D के अंत्रकत यहाँ पर C, 12, RI तो यह यहाँ पर कैसे देखेंगे तो इसी के नीचे यहाँ पर पोस्ट कोड के लिए यहाँ पर डिपार्टमेंट यहाँ पर बता रहे है D12 मतलब यहाँ पर बॉर्ड रोड और्रोनाइजेशन पोस्ट कोड तो इनको अच्छे से चेक कर लेना है इसके लावा यहाँ पर देख सकते हैं इसमें हम बात कर लें कि यहाँ पर कितना कितना कटफ यहाँ पर गया हुआ है तो यह चीज यहाँ पर देख सकते हैं D12 मतलब बॉर्ड रोड और्रोनाजेशन जिसमें EWS की बात करें तो 131 कटफ SC का देख सकते हैं 123 ST का देख सकते हैं 107 इसी प्रकार से यहाँ पर पूरा कटफ आप देख सकते हैं तो डिपार्टमेंट वाइस आपको अच्छे से चेक कर लेना है कि किस डिपार्टमेंट में अब लेवल है वहाँ पर जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तो टेलिग्राम चनल पर मैं इसको दे दूँगा वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको टेलिग्राम चनलेंग का लिंक भी आपको मिल जाएगा तो यह तमाव तरह की मैंने C और D दोनों को यहाँ पर जो है यहाँ पर मैंने कंसिडर किया हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एक साइड मैंने जनल का यहाँ पर कटेगरी यहाँ पर लिखा हुआ है एक साइड यहाँ पर मैंने मार्क्स लिखा हुआ है यानि कि टॉप जू डिपार्टमेंट यहाँ पर होते है जिसमें cut-up हमेशा ही हाई जाता है अगर आप उस डिपार्टमेंट के लिए यहाँ पर चैनित होना चाते है तो इससे प्लस ही आपको नमबर रखना है ठीक है तो minimum cut-up से प्लस ही आपको नमबर रखना है और इससे कम भी cut-up जाता है ऐसे बहुत सारे यहाँ पर मैंने यहाँ पर देखे हैं कि जिनके यहाँ पर 110-120 पे भी यहाँ पर cut-up यहाँ पर गया हुआ है कि इसमें ही आपको नौकरी मिले इसी डिपार्टमेंट में नौकरी मिले तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर अच्छे नमबर लाने की आव सकता है तभी यह possible हो पाएगा वैसे तो आप कम नमबर भी लेके अरापार है इससे कम भी तो भी दोस्तों आपको डिपार्टमेंट तो मिल जाएगा लेकिन आपका मन चाहँ डिपार्टमेंट यहाँ पर नहीं मिल सकता है लेकिन नौकरी आपको जरूर यहाँ पर मिल जाएगी जो है जरूर आपको दे दूँगा और इस वीडियो को अपने साथियो तक अपने फ्रेंड सरकल में फटाफ़र सेयर भी कर देना है वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स पर वाचेंग जहिंद